हाँ जी, सभी साथियों को नमस्कार। अभी अभी एक नोटिस जारी हुआ है जिसके अंदर विद इमीडिएट इफेक्ट आपको ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया है। तो आप इसके अंदर जो annexure है इसको बता देता हूँ मैं। जो पहला जो annexure है आप इसको डाउनलोड करेंगे, निकलवाएंगे तो इसके ऊपर आप इसको सबमिट करेंगे सिर्फ वहाँ पर जाकर, और इसकी जो भी कॉपी उनको भेजनी है ये डिपार्टमेंट ही करेगा काम, आपको सिर्फ ये फिल करके वहाँ पर जमा करवाना है। इसके बाद वे इसकी जो भी कॉपियाँ हैं अपनी अपनी जो भी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर भेजेंगे और उसके बाद आपका करेक्टर की वेरिफिकेशन हो जाएगी। तो यहाँ पर जो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होगा जहाँ का भी अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है, verification for the post of half V L D लिखेंगे, आपका नाम लिखेंगे और for the post of V L D. इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ नहीं लिखना है नीचे वाले में, एक कॉपी ऑफ ये अपने आप करेंगे। सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ लिख सकते हैं। यहाँ अगर चाहे तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, वो अपने आप फिलअप कर देंगे किस डिस्ट्रिक्ट में भेजना है, या फिर आप अपनी डिस्ट्रिक्ट यहाँ लिख सकते हैं। इसके बाद आपका जो अटेस्टेशन फॉर्म है यहाँ पर आप फ़ोटो फिक्स करेंगे। फ़ोटो फिक्स करने के बाद यहाँ पर आप अपना सरनेम लिखेंगे और यहाँ पर आपका नेम होगा, परमानेंट एड्रेस होगा, इसके बाद होम एड्रेस होगा, इसके बाद आपका आधार नंबर, पैन नंबर लिखोगे, नेशनलिटी इंडियन, इसके बाद date of birth, present age कितनी है, एज एट मैट्रिकुलेशन जब आपने दसवीं की तब कितनी थी, यहाँ पर प्लेस ऑफ बर्थ और डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लिखना है। इसके बाद district and state to which you belong, जहाँ पर रहते हो, सिचुएटेड कहाँ पर हो और कहाँ से बिलोंग करते हो, और आपके फादर ओरिजिनली कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये चीज़ें लिखनी है। इसके बाद आपका जो रिलीजन है वो लिखना है, और अगर आप शेड्यूल्ड कास्ट से या शेड्यूल्ड ट्राइब से हो तो आपको यस करना है। इसके बाद आपको कितने समय से आप एक स्थान पर रह रहे हो, फ्रॉम आप जैसे आपका आप मान लो किसी प्लेस पर आपने पैदा हुए हो, जन्म लिया है, वहाँ आप भाई फ्रॉम आपने आपकी डेट ऑफ बर्थ और अब तक की डेट है, भाई मैं यहाँ पर रह रहा हूँ और हमारा ये थाना और हमारा ये डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर है, ये चीज़ें लिखोगे। इसके बाद आप फैमिली आईडी के हिसाब से अपना father name, mother name, wife, husband, brother और सिस्टर, इसके नाम, ब्रदर और सिस्टर के नाम लिखेंगे। इसके बाद आप अगर बच्चे हैं, मैरिड है कोई तो अपने यहाँ पर फिल कर सकता है। क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर लिखनी है, ये दसवीं आपने कौन से स्कूल से की, कब एंट्री करी और कब उसे स्कूल को छोड़ दिया। इसके बाद आप name of school, education qualification showing place of education with years in school and college since fifteen years of the age. यहाँ पर आपकी दसवीं हो जाएगी। यहाँ पर लिखना भाई कब उस स्कूल को छोड़ा है आपने। इसके बाद आपका अगर आप पहले से ही गवर्नमेंट जॉब के अंदर है तो आप यहाँ पर फिलअप करोगे। इसके बाद आपने अगर कोई केस वगैरह है तो यहाँ पर, यहाँ पर आपको अगर नहीं है तो नो करना है, और अगर है तो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। इसके बाद रेफरेंस के अंदर आप दो आपके जिनकी आईडी प्रूफ, आईडी आइडेंटिटी सर्टिफिकेशन के लिए यहाँ पर दो रिस्पॉन्सिबल पर्सन के नाम लिखने होते हैं ताकि उसके बाद पुलिस है उन दो गवाह से आपकी वो वेरिफिकेशन कर सके। यहाँ पर डेक्लेरेशन आपको नाम लिखना है और ये फिर ऑफिस वाले फिल करेंगे और अपने आप वे अपने जो भी हेड क्वार्टर होगा वहाँ पर भेज देंगे और बाद में आपकी करेक्ट वेरिफिकेशन होती रहेगी। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट ये हो गया आपका, जहाँ पर आपको दो गजटेड ऑफिसर से साइन करवा सकते हैं या फिर पंचायत ऑफिसर से, सब डिविजनल तहसीलदार से, प्रिंसिपल हेडमास्टर से, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर कोई भी गजटेड ऑफिसर स्टेट गवर्नमेंट का या सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। यहाँ पर आप इसको फिल कर सकते हैं। नाम अपना, फादर नेम, कितने सालों से आप यहाँ पर उनके नॉलेज में रह रहे हो, ये चीज़ें लिख सकते हो। तो लो लास्ट वाला फॉर्मेट है ये आपका, अगर किसी सर्विस से आप डिस्चार्ज हुए हैं तो उसके बारे में लिखना है। तो यही था एक छोटा सा परफॉर्मा। आप विद इमीडिएट इफेक्ट आप कल ही जाकर वहाँ पर ये जमा करवा सकते हो। धन्यवाद।